નમસ્તે વિદ્યાર્થી મિત્રો, હું ચેતના પુરોહિત Vidyaraj Global School વતી આપનું હાર્દિક સ્વાગત કરું છું। ધોરણ 7, વિષય हिन्दी, પાઠ 7, ढूंढते रह जाओगे। यह पहेलियाँ है, हम पहेलियाँ का अर्थ समझेंगे। तो चलो हम पाठ समझते हैं। पहेलियाँ मनोरंजन के साथ दिमागी कसरत भी करती है, क्योंकि हमें उसके उत्तर देने के लिए सोचना पड़ता है। साथ ही कल्पना व तर्क शक्ति को भी बढ़ावा देती है। पहेलियाँ रोचक, मज़ेदार होने के साथ साथ भाषा विकास में भी सहयोगी है। पहेलियाँ हमें शब्द, वाक्य के विशिष्ट प्रयोग से भी अवगत कराती है। ऐसी ही कुछ पहेलियाँ यहाँ दी गई है, उसको हम समझेंगे और हमारा दिमाग का विकास करेंगे और हम तरह तरह के तर्क शक्ति से हम उसका उत्तर देंगे। तो चलो हम अपनी पहेलियाँ समझेंगे। तो पहली, सोने की वह चीज़ है पर बेचे नहीं सुनार, मोल तो ज़्यादा है नहीं बहुत है उसका भार। बोलो मैं कौन हूँ? तो पहले हम समझेंगे, वह सोने की वस्तु है परंतु सुनार उसे बेचता नहीं है। उसकी कीमत तो अधिक नहीं है परंतु उसका वजन अधिक है। कौन है वो? चारपाई है ना, क्योंकि हम उसके पर सो जाते हैं, इसलिए हमारी सोने की चीज़ तो है ही, पर सुनार उसे नहीं बेचता क्योंकि वो कि, किसकी बनी होती है? लोहे की। उसकी कीमत तो अधिक नहीं है, इसका मतलब वो सोने जैसी कीम-, कीमत की नहीं है, परंतु उसका वजन अधिक से, इसके मतलब है कि वो बहुत वजनदार है, है ना चारपाई, समझ गए ना। तो अगली दूसरी, एक नगर में ढेरों चोर, चोरों का मुंह काला, पूंछ पकड़ कर खींच दो झट हो जाए उजाला। इसका मतलब क्या होता है? एक ऐसा शहर है जिसमें बहुत चोर रहते हैं, उन सभी चोरों का मुंह काला होता है, उसकी पूंछ पकड़कर खींचने से तुरंत प्रकाश हो जाता है। जवाब मालूम है आपको? उस कौन है वो? माचिस। समझ गए ना? उस बॉक्स को हम क्या कहते हैं? शहर कहते हैं। और उसमें रहने वाली तितलियाँ, उसे हम क्या कहते हैं? हम्म, समझ गए ना, चोर कहते हैं। देखा है ना उसको, उसका मुंह क्या है? काला है। और हम उस डब्बी के पर रख कर खींचते हैं तो प्रकाश हो जाता है ना, इसलिए क्या हुआ? माचिस। अब हम तीसरी समझेंगे। पानी मेरा बाप, पानी ही मेरा बेटा, मुंह ऊपर करके देखो मैं सबके ऊपर लेटा। क्या है उसका मतलब? मेरा बाप और मे, मेरा बेटा दोनों ही पानी है। अपना मुंह ऊपर उठाकर आकाश में देखोगे तो मैं सबके ऊपर लेटा हूँ, दिखाई देता हूँ। क्या है मेरा नाम? बादल है ना। बादल, तुम सोते हो और ऊपर उठे ऊपर आकाश में देखते हो तो क्या दिखता है? वो अपने ऊपर सोते हुए दिखाई देता है। हम्म, आगे हम समझेंगे। खुली रात में मैं पैदा होती, हरी घास पर सोती हूँ, मैं मोती जैसी मूरत मेरी, बादल की मैं पोती हूँ। क्या है? रात में जब आकाश साफ होता है तब मेरा जन्म होता है, इसलिए कि देर रात में मेरा जन्म होता है। मैं हरी घास पर सोती हूँ, इसका मतलब मैं हरी घास पर रहती हूँ, इस पर बैठती हूँ। मेरा आकार मोती जैसा गोल और चमकदार है। मैं बादल की पोती हूँ, इसका मतलब बरसात नहीं हूँ, पर मैं क्या हूँ? समझे? ओस। ओस मतलब झाकड़। क्या होता है? झाकड़। अब आगे, इधर की बात उधर में करता, उधर की इधर में बताता, चुगलखोर पर कहे ना कोई, सबके काम में आता। बोलो कौन हूँ मैं? मैं इधर की बात उधर और उधर की बात इधर कहता हूँ और सबको अपना अपना बताता हूँ, लेकिन मुझे कोई चुगलखोर, इसका मतलब क्या होता है? मुझे कोई पीठ पीछे बुराई करने वाला नहीं कहता। मैं सबके लिए बहुत उपयोगी साधन हूँ। बोलो मैं क्या हूँ? टेलीफोन। हाँ, समझ गए ना, मैं कौन हूँ? टेलीफोन। अब आगे, सोने को पलंग नहीं, नहीं महल बनाए, एक रुपया पास नहीं, फिर भी राजा कहलाऊं। मेरे पास सोने के लिए पलंग भी नहीं है, मैंने अपने लिए महल भी नहीं बनवाया, ना ही मेरे पास एक रुपया भी है, फिर भी मैं राजा कहलाता हूँ। और मैं अपने मोहल्ले में यानी कि जंगल में सब मुझसे डरते हैं। बोलो मैं कौन हूँ? शेर हूँ, मतलब सिंह हूँ। कौन हूँ मैं? शेर हूँ। नहीं है ना मेरे पास। मैं कभी तुम्हें दिखाई देता हूँ सोने पलंग पर सोए हुए? क्या मेरे पास महल है? तुमने कभी देखा है मैं महल में रहता हूँ? नहीं ना। फिर भी मैं क्या हूँ? राजा हूँ। अब आगे, तीन अक्षर का मेरा नाम, पानी देना मेरा काम, प्रथम कटे तो दल कहलाऊं, बीच कटे तो बाल कहलाऊं। क्या है मेरा नाम? तीन अक्षरों से बना है। सबको पानी देना मेरा काम है। मेरे नाम का पहला अक्षर निकाला जाए तो मैं दल कहलाता हूँ, इसका मतलब मेरा शब्द दल हो जाता है। और बीच का अक्षर निकाल लिया जाए तो मैं बाल कहलाता हूँ, इसका मतलब मेरा जो बीच का अक्षर निकाल लो तो मेरा शब्द हो जाता है बाल। बताओ मैं कौन हूँ? कौन हूँ मैं? बादल। हाँ, सही पहचाना, मैं बादल हूँ। हम समझ गए ना यह पहेलियाँ का, और आगे हम कुछ और पहेलियाँ भी समझेंगे। मैंने यह सुनी हुई है, आपने भी कभी सुनी होगी। तीन अक्षर का नाम सुहाना, काम सदा खिलकर मुस्काना, बीच कटे तो फल कहलाऊं, अंत कटे तो कम हो जाऊं। बोलो मैं कौन हूँ? पता है आपको? मैं कमल हूँ। तुम देखते हो ना, मैं सदा मुस्कुराता रहता हूँ और खिलकर ही हम सबको सुगंध भी दिला दिखता हूँ। अब दूसरी, जो जाकर न वापस आए, जाता भी वह नजर न आए, सारे जग में उसकी चर्चा, वह तो अति बलवान कहलाए। मैं एक बार चला जाता हूँ तो फिर वापस नहीं आता, और सारे जग की चर्चा, अगर अगर सब क्या कहते हैं मुझे, मुझे बलवान कहते हैं। मैं कभी कोई किसी से कुश्ती नहीं करता, फिर भी मैं बलवान कहता हूँ। कौन हूँ मैं? समय। हाँ, सही पहचाना। मेरे जलते ही दूर होता है अंधारा, अंधेरा लोगों को देता हूँ उजाला। क्या है? मैं जलता हूँ। अगर मैं जलता हूँ तो क्या दूर होता है? अंधेरा। और लोगों को मैं क्या देता हूँ? उजाला। अंधकार में लोग मुझे याद करते। बताओ मेरा नाम क्या है? अगर अंधेरा हो जाए तो हम क्या ढूंढते हैं? हमें क्या दिखाई देता है? हम क्या सोचते हैं? हाँ, दीपक को। दीपक को हम याद करते हैं ना। चलो ढूंढो।
और एक और क्या है? लोगों के दिमाग को कसरत करवाऊँ। कौन हूँ मैं? मैं क्या करता हूँ? मेरा काम क्या है? मैं सबके दिमाग को कसरत कसरत कराती हूँ। मेरा जवाब देने को तरह तरह के तर्क वितर्क लगाते हैं। सब सोचते हैं क्या है ये, क्या है। हम सब अच्छे अच्छे शब्द याद करते हैं, अच्छे अच्छे काम याद करते हैं। तो बताओ मैं कौन हूँ? कहो जोई, मैं कौन हूँ? हाँ, समझ गए? याद आया आपको? आपने सोचा कुछ? हाँ, मैं पहेली हूँ। आज हम पहेली पर ही बात कर रहे थे, सच है ना? हाँ, हम पहेली ही बना रहे थे। और आगे आप क्या करेंगे? आप भी कुछ ऐसी अच्छी अच्छी पहेली बनाएंगे और मुझे सुनाएंगे। सुनाएंगे ना? सच है। आज हमने अपने मगज को खूब कस लिया, इसलिए हम आगे के वीडियो में क्या करेंगे? आगे का पाठ समझेंगे। हाँ, चलो, नमस्ते विद्यार्थी मित्रों।